Ranchi में पुंदाग ओपी इलाके में स्थित एलईडी गोदाम में शॉर्ट सर्किट से आग लगी, जिससे आसपास के मकानों में रहने वाले लोगों में कुछ देर के लिए अफरा तफरी मच गई। सूचना पर पहुँचे दमकल कर्मियों ने चार घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया, लेकिन तब तक गोदाम पूरी तरह से जलकर राख हो गया। लाखों की संपत्ति के नुकसान की खबर है। तो Ranchi के पुंदाग ओपी इलाके में स्थित एलईडी गोदाम में शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लग गई, जिससे आसपास के मकानों में रहने वाले लोगों में कुछ देर के लिए अफरा तफरी मच गई।
पाइपो लीक कर रहा है।
हालाँकि सूचना पर पहुँचे दमकल कर्मी ने चार घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया, लेकिन तब तक गोदाम पूरी तरह से जलकर राख हो गया था। लाखों की संपत्ति के नुकसान की खबर सामने आ रही है। तो बता दें कि शॉर्ट सर्किट की वजह से एलईडी गोदाम में भीषण आग लगी। हालाँकि आग पर काबू पा लिया गया है और लाखों की संपत्ति का नुकसान की आशंका जताई जा रही है। तो Ranchi के अब यानी Ranchi में पुंदाग ओपी इलाके में स्थित एलईडी गोदाम में भीषण आग लग गई है और इस आग लगी में लाखों के संपत्ति का नुकसान बताया जा रहा है। और बताते चले कि एलईडी गोदाम में यह भीषण आग लगी है और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया है। और ये बताया जा रहा है कि शॉर्ट सर्किट की वजह से एलईडी गोदाम में आग लगी है। तो बताते चले कि Ranchi में पुंदाग ओपी इलाके में स्थित एलईडी गोदाम में भीषण आग लग गई और कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। ये तस्वीरें दिखा रही थी उस वक्त की जब एलईडी गोदाम में भीषण आग लगी और लोग वहाँ पर कुछ देर के लिए अफरा तफरी का माहौल कायम हो गया। और जब बताया चले कि मौके पर कई गाड़ियां पहुँची, आग पर काबू पाया गया। और ये तस्वीरें जहाँ पे लोग आग पर काबू पाने के लिए काफी प्रयास कर रहे थे और आखिरकार आग पर काबू पा लिया गया। और इस आगलगी में लाखों के संपत्ति के नुकसान की आशंका भी जताई जा रही है। तो एलईडी गोदाम में भीषण आग लगी और ये शॉर्ट सर्किट से आग लगने की आशंका जताई जा रही है और इस आगलगी में लाखों का नुकसान हुआ है। तो ये Ranchi में पुंदाग ओपी इलाके में यह घटना घटित हुई है। एलईडी गोदाम में भीषण आग लगी और इस एलईडी गोदाम में आग लगी के कारण लाखों का नुकसान हुआ है। वहीं शॉर्ट सर्किट से आग लगने की आशंका जताई जा रही है। हालाँकि कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया है।
तो अधिक जानकारी के लिए Ranchi से हमारे संवाददाता नैयर जुड़ चुके हैं लाइव चैट पे। नैयर, कब और किस तरीके से आग लगी और कितनों के नुकसान का आशंका जाहिर किया जा रहा है?
देखिए, ये पुंदागोपी इलाके में एक एलईडी का गोदाम है, जहां आधी रात को इस तरह का घटना घटी और वहां आग लग गई है। आग लगने की जो कारण है वो पूरी तरह से यहां के जो गोदाम के जो संचालक और यहां के स्थानीय लोगों के द्वारा बिजली विभाग को कोसा जा रहा है, क्योंकि बिजली विभाग की लापरवाही के कारण इस तरह की घटना देखने को मिली। क्योंकि आधी रात को जब एक ट्रक उस सड़क से गुजर रहा था तो उसी दर उसी दरमियान ट्रक का पिछला हिस्सा तार में जा फंसा और एक तार एक दूसरे से सट गई, जिससे शॉर्ट सर्किट हुआ और गोदाम में आग लग गई। और लोगों का और स्थानीय लोगों का यह भी कहना है कि बिजली विभाग को कई बार यहाँ सूचना दी गई है पोल लगाने के लिए, लेकिन लोग यहाँ बिजली सुविधा के लिए सिर्फ खंभे लगाकर अपने अपने घर में लाइन ले जा रहे थे।
जी।
और अब जो बिजली जो, जो खंभे जो थे वो बांस के खंभे थे और काफ़ी झुके हुए थे, जिससे ट्रक आने के कारण इस तरह का घटना देखने को मिली।
जी।
हालांकि एलईडी एलईडी संचालक पूरी तरह से हताश है, क्योंकि दिवाली के समय उ, उन, उन, उन्होंने बाहर से लाखों का सामान मंगवाया था। एलईडी जो प्रथम दृष्टिया जो आग लगी उसमें 25 से 26 लाख रुपया का नुकसान बताया जा रहा है। और हालांकि इसकी जो जलने का जो नुकसान है वो आगे भी बढ़ सकता है, क्योंकि उसकी अभी गिनती की जा रही है। लेकिन जो संचालक है वो पूरी तरह से हताश है। उनको उनका कहना है कि दिवाली के समय इस तरह का इस तरह के लिए ज़रूरी से ज़रूरी एलईडी मंगाया गया था, जिससे वो बाजार में बेच सके, लेकिन वो पूरी तरह से जल गया और बिजली विभाग को पूरा तरह से पूरी तरह से कोसा जा रहा है, क्योंकि महीनों से बिजली विभाग को इस तरह का आवेदन दिया जा रहा था कि इस मोहल्ले में कोई पोल नहीं है, लोग जो बांस के जो बल्ली होता है उसे लगाकर लाइन लाइन अपने घर में ले जा रहे हैं, लेकिन बिजली विभाग के द्वारा अभी तक से कोई उनके कानों में जू भी नहीं रहेंगी। इस कारण इस घटना को घटना देखने को मिली, क्योंकि आधी रात को जब ट्रक आ
नैयर, आज जिस प्रकार से अभी आप कह रहे हैं, हालांकि दिवाली का त्योहार भी है, लेकिन इस बीच लाखों का नुकसान तो आशंका जताई जा रही है एलईडी संचालक की तरफ से। लेकिन जिस तरह से अभी आपने एक बातें कही कि वहां पर कोई पोल नहीं है, इसको लेकर उन्होंने तमाम बिजली विभाग को इसकी जानकारी, क्या अभी तक इसमें कोई पहल नहीं की गई?
देखिए, ये विगत दो महीने से संचालक द्वारा बताया जा रहा है कि इस मोहल्ले में कोई भी जो बिजली के जो बिजली विभाग के द्वारा जो पोल दिया जाता है वो नहीं दिया गया है, लेकिन लोग लंबा तार होने के कारण जो बांस और जो बल्ली जो है वो लगाकर अपना काम चलाते आ रहे थे। और इस, इस इसी तरह रोड में किनारे किनारे जो बल्ली लगी हुई थी तो उसी बीच एक ट्रक आ गया, जिससे वो ट्रक जो झूलते हुए तार तार में जाके फंस गया और वो तार जो है एक दूसरे से पूरी तरह से संपर्क में आने के बाद शॉर्ट सर्किट हो गया। वही शॉर्ट सर्किट होने की वजह से जो आग है वो गोदाम में लग गई और गोदाम पूरी तरह से जलकर स्वाहा हो गया। हालांकि अग्निशामक दलों ने घंटों मशक्कत की आग बुझाने का और लगभग चार से पाँच घंटे लगा पूरे गोदाम में आग बुझाने के लिए, तब जाकर पूरी तरह से आग शांत हुआ। हालांकि पूरी तरह संचालक पूरी तरह से अभी भी हताश है कि इस जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई कैसे की जाए। आप पूरी तरह से बिजली विभाग पर पूरी तरह से दोष मार रहे हैं। हालांकि बिजली विभाग की तरफ से अभी तक अभी तक से कोई जवाब नहीं आया है, लेकिन जो स्थानीय लोग और जो यहाँ के संचालक, एलईडी के जो संचालक है, वो पूरी तरह से बता रहे हैं कि बिजली विभाग को हर पल पल के साथ, हर सप्ताह या हर महीने एक आवेदन दिया जाता है कि कम से कम दो लंबी दूरी के जो पोल है उसे लगा दिया जाए, लेकिन अभी तक से बिजली विभाग ने कोई कदम नहीं उठाया, जिसके फलस्वरूप यह घटना रात में देखने को मिली।
जी
और संचालक का यह भी कहना है कि अगर आग पर काबू नहीं पाया जा पा, पाया गया होता तो अगल बगल जो घर है उसमें भी आग की लपटें जा सकती थी, लेकिन अग्निशामक दल ने घंटों मशक्कत कर पूरी तरह से आग पर काबू पाया।
बिल्कुल, चलिए बिल्कुल बिल्कुल तमाम जानकारी के लिए शुक्रिया नैयर। तो बिल्कुल काफी हताश एलईडी संचालक को देखने को मिला। हालांकि कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पा लिया गया और लाखों की संपत्ति का नुकसान बताया जा रहा है।